हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम आपको दो मीटर कपड़े में से घेरदार प्लाजो बताएँगे। तो जिसके लिए हमने रियोन का कपड़ा लिया है। कपड़ा हमारा काफ़ी अच्छा है। आप जब भी प्लाजो बनाएँ तो रियोन के कपड़े से बनाएँ और सिर्फ ये कपड़ा दो मीटर है, इसी में से हम फुल घेर का प्लाजो आपको बनाना बताएँगे। तो देखिए, सबसे पहले जो भी हमारा कपड़ा है उसको हम क्या करेंगे कि चार तह में फोल्ड कर लेंगे और उसके बाद हम आपको इसकी ड्राफ्टिंग बताएंगे। तो देखिए, सबसे पहले हमने कपड़े को टू फोल्ड में किया। अभी देखिए हमारा कपड़ा टू फोल्ड में है। अब इसको हम फोर फोल्ड में कर देंगे, यानी कि चार तह में कर देंगे। हमें इसको ऐसे चौड़ाई की तरफ से फोल्ड कर रहे हैं। देखिए हमने इसको फोल्ड कर दिया, जैसे हम कुर्ती के लिए कपड़ा फोल्ड करते हैं। अब ये हमारा चार तह में हो गया है। अब हम इस पर ड्राफ्टिंग स्टार्ट करेंगे। तो देखिए, जैसे हम इस प्लाजो को 40 इंच की कमर के हिसाब से बना रहे हैं, तो अगर आपकी कमर 40 है तो 40 का चौथा हिस्सा आएगा 10 इंच, और 10 इंच में आप 2 या 3 इंच की लूजिंग दे लीजिए, तो उस हिसाब से आपका प्लाजो एकदम परफेक्ट बनेगा। तो जैसे मेरा चौथा हिस्सा आ रहा है निकल के 10 इंच, अब 10 इंच में मैंने तीन इंच और एक्स्ट्रा कर दिया है। और देखिए जो इसकी लेंथ होगी तैयार, वो हम इसकी 40 इंच रखेंगे। तो डेढ़ इंच की हम इसमें बेल्ट लगाने वाले हैं, तो हम डेढ़ इंच को ऊपर निकाल के और यहाँ 40 इंच पे निशान लगा लेंगे और हम तीन इंच फोल्डिंग के लिए लेंगे। ये हमारा फोल्डिंग के लिए एक्स्ट्रा कपड़ा है, तो हम इसको भी इसी सिर्फ हमने डेढ़ इंच ऊपर रखा है इंच टेप को। ये चीज़ आप ध्यान रखें कि इंच टेप को डेढ़ इंच ऊपर रख के अब लगाएंगे हम आसन का निशान। आसन को भी हम डेढ़ इंच ऊपर रखेंगे इंच टेप को और उसके बाद लगाएंगे। और जो आसन का निशान है यहाँ से डेढ़ इंच ऊपर रखा इंच टेप को, अब यहाँ से लगा लेंगे हम पंद्रह इंच पे। तो ये हो गया हमारा पंद्रह इंच पे आसन और इसको हम ऐसे यहाँ से लगाएंगे हम दो इंच पे निशान। ये हो गया हमारा दो इंच पे निशान और यहाँ से हम दे देंगे गोलाई। ठीक है, अब चलते हैं बॉटम की तरफ। तो देखिए बॉटम जितना भी चौड़ा आप पहनना पसंद करती हैं उस हिसाब से आप रख लें। तो मैं यहाँ से जो बॉटम की चौड़ाई है वो मैं यहाँ से रख रही हूँ सत्रह इंच, पंद्रह इंच सोलह इंच तैयार रहेगी, उसमें एक इंच सिलाई के लिए। अब इसको इससे ऐसे मिला देंगे। ठीक है, इसको ऐसे मिला दिया। अब यहाँ से हल्का सा हम कर्व दे देंगे। ये देखिए यहाँ से इस तरीके से इसको ऐसे गोलाई में मिलाएंगे। इस तरीके से गोलाई में मिला दिया हमने। अब देखिए ये इसकी टोटल ड्राफ्टिंग है और इसमें थाई वगैरह का ज़्यादा नाप नहीं होता है, क्योंकि थाई पे से ही बिल्कुल फिटिंग में ही आएगा। और ये वैसे भी लूज़ प्लाजो है, तो ये हर कुर्ती के साथ बहुत ही परफेक्ट बैठता है। तो आप भी इस इजी ड्राफ्टिंग से एक बार ज़रूर ट्राई करें। अब इसकी हम कटिंग कर देंगे। तो जैसे हमने ड्राफ्टिंग की है उसी तरीके से आपको कटिंग कर देनी है। और एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, जब भी प्लाजो बनाएं तो हमेशा रियोन के कपड़े से बनाएं, क्योंकि रियोन का जो कपड़ा है उससे बहुत ही अच्छा प्लाजो बनता है। जैसे रेडीमेड कुर्तियों के साथ प्लाजो आते हैं, और ये अस्सी रुपये मीटर मिलता है रियोन का कपड़ा।
क्योंकि इसकी अलग अलग क्वालिटी है तो आप इस रियोन के कपड़े को ख़रीदेंगी तो ये अस्सी रुपये मीटर ही मिलेगा, लेकिन प्लाजो आपका दो मीटर में बन के तैयार हो जाएगा। अगर मार्केट से खरीद खरीदोगी तो पाँच सौ रुपये में आपको एक प्लाजो मिलेगा। तो देखिए ये इसका खुलने के बाद ऐसा हिस्सा है, ऊपर का हमने ओपन कर लिया है। अब हम इसकी बेल्ट निकालेंगे। बेल्ट हम अपनी कमर के अनुसार ही निकालेंगे। तो जो बचा हुआ पीस है उसको हम ऐसे फोर फोल्ड टू फोल्ड में कर देंगे। और यहाँ से जैसे हम डेढ़ इंच का रखेंगे तो हम यहाँ से टोटल इसको चार इंच का कट कर लेंगे, क्योंकि हमारा सिलाई में भी जाएगा। तो इसको ऐसे फोल्ड किया हमने और चार इंच का कट करके अब इसकी सिलाई करते हैं। तो देखिए सबसे पहले जो हमने तीन इंच एक्स्ट्रा लिया था बॉटम की साइड से, नीचे मोहरी वाली साइड से, उसको पहले हम फोल्ड करेंगे। तो देखिए हम फोल्ड के लिए पहले आप सीधी लाइन बना लें, वरना आपका प्लाजो है वो छोटा बड़ा हो सकता है। पहले हम एक इंच का फोल्ड, फिर इतना फोल्ड, क्योंकि बॉटम जितना फोल्ड रहेगा मोटा उतना ही अच्छा रहता है। और देखिए बिल्कुल लाइन के अनुसार ही चलना है आपको, आपकी लाइन से इधर उधर को नहीं होना चाहिए ये। तो आप देख सकते हैं कि हम बिल्कुल लाइन के अनुसार ही चल रहे हैं। अब यहाँ से इस निशान से हम पूरा ही इसको सिल लेंगे। तो देखिए हमने दोनों अपने बॉटम फोल्ड कर लिए हैं। अब उसके बाद इसका हम आसन ज्वाइंट करेंगे। तो आसन की साइड से इस तरीके से रखेंगे हम, दोनों आसन हमने मिला लिए हैं और उल्टी साइड से हम सिलाई लगा रहे हैं। और जैसे हमने गोलाई दी थी उसी तरीके से हम गोलाई के अनुसार इसको अब हमने आसन ज्वाइंट कर लिया है। अब हम एक सिलाई इसके ऊपर से भी लगा ली है हमने। अब इसकी हम बेल्ट लगाएँगे। तो देखिए हमने जैसे ये बेल्ट ली थी, अब इसको हम आधा इंच दबाते हुए इसको डेढ़ इंच रखेंगे बस चौड़ाई में और आधा इंच हम इसे दबा देंगे। तो यहाँ से हम इस तरीके से सिलाई लगा देंगे पूरे बॉटम पे। और जो सामने से अभी आपको ओपन दिख रही है उसमें हम इलास्टिक डाल के उसके बाद ही हम इसको बंद करेंगे। अभी पहले हम पूरे में लगा लेते हैं। अभी हमने एक साइड से आसन भी ज्वाइंट नहीं किया है। अब हम थोड़ा सा हिस्सा छोड़ के दूसरी साइड से आसन ज्वाइंट कर लेंगे, क्योंकि वो हमने इलास्टिक के लिए छोड़ दिया है। तो देखिए जैसे गोलाई दी थी सेम उसी तरीके से आसन को ज्वाइंट करना है। और इस प्लाजो को ज़्यादा टाइम नहीं लगता, ये सात आठ मिनट में बन के तैयार हो जाता है। इलास्टिक अपनी कमर से आप पाँच इंच कम लें, तो मैंने ये इलास्टिक कमर से पाँच इंच कम ली है, सेफ्टी पिन इसके अंदर डाल ली है। अब जो होल हमने ऐसे छोड़ा था उसके अंदर, और इलास्टिक इतनी ही चौड़ी लें जितनी आपकी ये कपड़ा है बेल्ट का। अगर आपका कपड़ा ज़्यादा चौड़ा है तो थोड़ा सा ज़्यादा चौड़ा रखें बेल्ट को। अब यहाँ से हम पहले इसको अच्छे से लॉक कर देंगे ताकि ये खुले ना, चार पांच सिलाई लगा के। अब ये सिलाई लग के बंद हो गई है। और अब इसको देखिए हमने अंदर की साइड कर दिया है। अब इसको अंदर की साइड अच्छे से सेट करके यहाँ से और यहाँ पे एक सिलाई लगा के इसको बंद कर देंगे। तो देखिए अब हम चलते हैं बॉटम की साइड। तो यहाँ से हमने जैसे एक या डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लिया था उसको हम इस तरीके से बंद करके लॉक करते हुए ऊपर की साइड लेके आएंगे। देखिए कितना घेरदार हमारा प्लाजो देखने में लग रहा है। अब यहाँ से थोड़ा सा एक्स्ट्रा बढ़ा देंगे थाई वाली साइड से। जैसे वहाँ से हमने डेढ़ इंच लिया था, अब यहाँ से हम दो इंच बढ़ाते हुए ऐसे सिलाई लगा लेंगे। ये आप निशान से भी और दोनों आसन एक दूसरे से मिलने चाहिए, आसन कहीं से भी कम या ज़्यादा ना हो आपके, एकदम मिलने चाहिए आपस में। कटिंग एकदम परफेक्ट तरीके से करें और हमें कमेंट करके बताएं कि आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी है, क्योंकि एक कमेंट आपकी हमारे लिए बहुत ही मायने है। तो प्लीज़ इसको देखिए इस तरीके से देखिए बनने के बाद में लुक इस तरीके से आया है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, हमें सपोर्ट कीजिएगा और इसके साथ की कुर्ती भी हम जल्दी ही अपलोड कर देंगे। धन्यवाद।